नमस्कार दोस्तों, अगर आपका भी सपना है अपना खुद का बिजनेस करने का, अपना खुद का ब्रांड बनाने का, तो दोस्तों आज हम आपको अपना खुद का एक्सपीरियंस आपसे शेयर करेंगे। आज हम ऐसे चार बिजनेस के बारे में बात करेंगे या जानकारी शेयर करेंगे जिसे आप कम पूंजी में अपना ब्रांड बना करके आप लॉन्च कर सकते हैं। और दोस्तों ये जो चार बिजनेस है इसमें कभी एक्सपायरी नाम की कोई चीज़ नहीं है, मतलब ये एक्सपायर नहीं होगा। तो जब हम नया बिजनेस शुरू करें तो ऐसे ही प्रोडक्ट को हमें सेलेक्ट करना चाहिए जिसमें एक्सपायरी ना हो। आज हम बनवाएं इसे 5 साल बाद भी बेच सकते हैं, 10 साल बाद भी बेच सकते हैं, तो भी ख़राब ना हो। और दोस्तों जितने दिन बाद आप बेचेंगे ये नहीं है कि उसका रेट कम हो जाएगा, दिन ब दिन उसका रेट बढ़ता ही जाएगा। और ये जो चार प्रोडक्ट हैं ये दोस्तों एजुकेशन से संबंधित है, शिक्षा से संबंधित है। तो दोस्तों शिक्षा का क्षेत्र कभी बंद नहीं होगा, चाहे गरीब आदमी हो चाहे अमीर आदमी हो, सब अपने बच्चे को पढ़ाते हैं। तो दोस्तों उसमें डेली यूज होती है। तो दोस्तों इन्हीं को करना है आपको। और इसे अपना ब्रांड बनाने के लिए आपको कोई मशीनरी लेने की ज़रूरत नहीं, कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डालने की ज़रूरत नहीं है। तो आपके मन में विचार आया होगा फिर ऐसे कैसे किया जाएगा, किया जा सकता है। दोस्तों आज के समय में दो टाइप की मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां हैं, दो टाइप की। एक ऐसी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी होती है जो अपना खुद माल बनाती है और उसे बेचती है, यानी मैन्युफैक्चर बाय और मार्केटेड बाय दोनों काम करती है। दूसरी टाइप की जो कंपनी होती है वो दोस्तों खुद दूसरे के लिए ही प्रोडक्ट बनाती है, यानी उसका काम है मैन्युफैक्चरिंग करना, जिसे कहते हैं थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग। और दोस्तों थर्ड पार्टी ही प्रोडक्शन करती है, चाहे आप बनवाइए चाहे हम बनवाएं, कोई भी उसके पास जाके बनवाइए। और उनकी जो क्वालिटी होती है दोस्तों बेस्ट क्वालिटी होती है। अगर वो अच्छा नहीं बनाएंगे तो दोस्तों उनकी कंपनी नहीं चलेगी, क्योंकि उनका काम ही है दूसरे के लिए क्वालिटी बेस का प्रोडक्ट बनाना। इसलिए उनका रॉ मटेरियल बेस्ट क्वालिटी का होता है, उनकी मैन्युफैक्चरिंग की जो टीम होती है वो बेस्ट क्वालिटी की होती है, सब कुछ आपको बेस्ट से बेस्ट प्रोवाइड करते हैं। और दोस्तों अब ये तो क्लियर हो गया, दो टाइप की कंपनियां होती हैं और दोनों टाइप की कंपनियां आप कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों पहले टाइप की जो कंपनी है जो मैन्युफैक्चर एंड मार्केटेड दोनों काम करते हैं, उसमें दोस्तों इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होता है। जैसे आपको इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना है, मैन्युफैक्चरिंग मशीन लेना है, टीम तैयार करना, तरह तरह के, और इसमें दोस्तों रिस्क भी ज़्यादा होता है।
रिस्क इसलिए ज़्यादा होता है, अगर आप एनी केस अपनी कंपनी नहीं चला पाते हैं तो दोस्तों जो भी आपने इंफ्रास्ट्रक्चर में पैसे इन्वेस्ट किए हैं, जो आप मशीनरी में पैसे इन्वेस्ट किए हैं, सब वेस्ट चले जाते हैं, कूड़ा के भाव बिकता है। और दोस्तों जब आप इसी प्रोडक्ट को मार्केटेड बाय करते हैं तो दोस्तों इसमें कोई मशीनरी नहीं लेना है, कोई लाइसेंस नहीं लेना है। अगर आप अपने बिजनेस में यानी कि इस किसी आकस्मिक घटना के कारण नहीं चला पाते हैं तो जितने में आपने जो प्रोडक्ट बनवाया है जब चाहेंगे उतने में आप बेच सकते हैं, बेच सकते हैं। यहाँ तक आप क्लियर हो गए। अब दोस्तों हम बात करते हैं प्रॉफिट में। अगर दोस्तों जितना आपका प्रॉफिट होगा अपना खुद का प्रोडक्ट यानी खुद की मैन्युफैक्चरिंग में, उससे सिर्फ 2% ही कम, यानी 2% का डिफरेंट आता है मार्केटेड बाय बिजनेस करने में, मार्केट मैन्युफैक्चर बाय बिजनेस करने में 2% के सिर्फ प्रॉफिट आता है। अगर आप अपना खुद का प्रोडक्ट बनाते हैं तो इसमें 2% आपको ज़्यादा मिलेगा। अगर यही मार्केटेड बाय करके बनवाते हैं तो 2 से 3% यही कम मिलेगा, लेकिन रिस्क 200 गुना ज़्यादा है, 200 गुना ज़्यादा है। तो हमारे अपने दृष्टि से, अपने विचार से, अपने अनुभव से दोस्तों मार्केटेड बाय बिजनेस सबसे बेस्ट है। मार्केटेड बाय बिजनेस हम पिछले दोस्तों 10 से 12 साल से कर रहे हैं, तो आप भी मार्केटेड बाय बिजनेस कर सकते हैं। अब यहाँ तक आप क्लियर हो गया, आपका चुनाव हो गया कि हमें क्या करना है, मार्केटेड बाय बिजनेस करना है। अब हमें प्रोडक्ट को सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों जब हम पहली बार बिजनेस में उतरे तो हमें ऐसे प्रोडक्ट को, ऐसे क्षेत्र को चुनना चाहिए जिसमें डिमांड ज़्यादा हो, कंपटीशन कम हो, एक्सपायरी ना हो। तो ऐसा ही है शिक्षा के क्षेत्र में। जैसे शिक्षा में दोस्तों बहुत चीज़ें आते हैं, पेंसिल आती है, स्केल आता है, ब्रश आते हैं, पेन आता है, जैसे मैं मार्कर लिया हूँ, मार्कर आता है, कॉपियाँ आती हैं, किताबें आती हैं, बहुत कुछ आता है। तो दोस्तों आज हम छोटे बिजनेस की बात करेंगे, छोटे से हमें शुरुआत करना है। अगर आपके पास पैसे कम है तो जैसे मैं ले लेता हूँ दोस्तों, बच्चों को यूज आता है, वैसे भी घर में यूज आता है एक कैंची, एक कैंची की बात कर लूँ। और दोस्तों ये बच्चे जो अक्सर यूज करते हैं पेंसिल, इसमें पेंसिल होता है, और जो सबसे ज़्यादा यूज होता है वो है स्केल वगैरह है। इसी तरह से दोस्तों पेन वगैरह है। अब चलिए मान लेते हैं, चलिए कोई भी इसमें से एक प्रोडक्ट ले लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पे समझने के लिए। मान लीजिए इस पेन को आपको बनवाना है, पेन हर बच्चा यूज करेगा। पेन बनवाना है तो पेन में क्या है दोस्तों, पेन में आप देख रहे हैं यहीं पे छोटा सा कंपनी का लोगो लगा होता है, छोटा सा लोगो लगा होता है। और किस टाइप की पेन चल रही है आप लोग सब जानते हैं, इस समय लिखो फेंको, यूज एंड थ्रो पेन ज़्यादा चलती है। तो दोस्तों इसमें 3 रुपए से लेकर 5 रुपए, 8 रुपए, 10 रुपए, 20 रुपए तक की पेन आती है।
20 रुपये। उसी तरह से पेंसिल की बात कर लूँ, पेंसिल दोस्तों 4 रुपये, 5 रुपये, 8 रुपये, 10 रुपये, 15 रुपये तक की पेंसिलें आती हैं। जैसे जैसे आप लेंगे, जैसे मार्कर कंपनी का हो, जैसे कंपनी जो अपनी क्वालिटी देती हो, बस इसी टाइप के होते हैं। अब इसे करने के लिए आपको क्या करना है, तो दोस्तों इस बिजनेस को करने के लिए सबसे पहले एक नाम की ज़रूरत होती है। जैसे आप पेन लेने जाते हैं तो आप कहते हैं दुकानदार से, भैया हमें ये पेन दे दीजिए। आप नोटबुक लेने जाते हैं तो पार्टिकुलर अगर एक नाम से मांग रहे हैं कि भैया इस नाम की हमें नोटबुक दे दीजिए, इस नाम की कॉपियाँ दे दीजिए, तो यहाँ पे क्या निकल के आया, वही ब्रांड नेम उसी को कहते हैं। तो दोस्तों इसी तरह से आपको शिक्षा से क्षेत्र से संबंधित, एजुकेशन से संबंधित एक अच्छा सा नाम चॉइस करना है। अब इस नाम को आपको क्या करवाना पड़ेगा, ट्रेडमार्क यानी कॉपीराइट। ट्रेडमार्क इसीलिए जैसे आपने जो नाम रख लिया है, इस नाम से पूरे ऑल ओवर इंडिया में कोई ना रख सके, ये आपके नाम से सेफ हो जाएगा। तो सेफ कहाँ होता है, इसके लिए दोस्तों भारत सरकार की एक संस्था है जिसे हम IP India कहते हैं। आप गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं। इसी IP India पे सारे प्रोडक्ट क्या होते हैं, रजिस्टर्ड होते हैं, ट्रेडमार्क होते हैं। आप चाहे तो सर्च करके आप जा करके कस्टमर केयर से बात करके खुद अपने प्रोडक्टों को ट्रेडमार्क कर सकते हैं। लेकिन हो सकता है फॉर्म ऑनलाइन भरा जाता है, ऑनलाइन भरने में कहीं कोई मिस्टेक हो जाए तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। तो इसलिए दोस्तों बहुत सारी एजेंसियां हैं, बहुत सारे लोग हैं जो कि आपके प्रोडक्टों को ट्रेडमार्क रजिस्टर्ड करते हैं, तो उनके माध्यम से आप करवा सकते हैं। दोस्तों इसके लिए सरकार एक फीस निर्धारित की है। आज 5 साल पहले इसकी फीस कितना थी, 5-6 साल पहले इसकी फीस दोस्तों 3000 रुपये थी और वन टाइम आपको देना पड़ता है। और 10 साल के लिए ट्रेडमार्क यानी रजिस्टर्ड होता है। 10 साल के बाद आपको फिर रिन्यूअल करवाना पड़ता है। अब 10 साल के बाद जो फीस होगी वो आपको देना पड़ेगा। लेकिन आज इसकी फीस 3500 रुपये है। 3500 आपको वन टाइम देना है, फिर बीच में नहीं देना है। अब जो नाम आपने रखा, मान लीजिए आपने रख दिया premium pencil, premium pen, तो प्रीमियम पेंसिल और पेन नाम से अब पूरे ऑल ओवर इंडिया में कोई नहीं बना सकता, ये आपके नाम से सेफ हो गई। अब इसी को आप ब्रांड बनाइए, ब्रांड बनाते चले जाइए। अब इसमें क्या लेना, मान लीजिए स्केल है, स्केल पे यही छोटा से आपके कंपनी का लोगो लग जाएगा। बाकी इसकी बढ़िया क्वालिटी होनी चाहिए, बेस्ट क्वालिटी। इसमें दोस्तों एक देखिए, एक स्टील में है और इसमें प्लास्टिक में भी आती है। इसी तरह से कैंची है, कैंची पे यही छोटा सा आपका लोगो लग जाएगा। फिर इसे एक डिब्बे में पैक करिए, बस करिए। करना क्या है, आपको जितना आपके पास जैसे बजट है, एक प्रोडक्ट लॉन्च करने का बजट है तो एक प्रोडक्ट लॉन्च करिए, 4-5 प्रोडक्ट लॉन्च करने का बजट है तो 4-5 लॉन्च करिए। अब यही आप मशीनरी डाल के बनाएंगे पेन तो दोस्तों कई लाख रुपए खर्च हो जाएगा। नहीं तो आपको कुछ नहीं करना है, ब्रांड नेम ट्रेडमार्क करवाना है, आपको एक जीएसटी नंबर लेना पड़ेगा। जीएसटी नंबर भी दोस्तों फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप इसे जन सुविधा केंद्र से जा करके ले सकते हैं। नहीं तो सबसे बेटर होगा आप जाइए सेल टैक्स ऑफिस में। सेल टैक्स ऑफिस में दोस्तों वहाँ पे एक कमरा पार्टिकुलर एडवोकेट के लिए होता है, तो ये अलग से सेल टैक्स एडवोकेट होते हैं। इनका काम यही होता है कि आपकी फाइल को रिटर्न करना, मतलब टैक्स कैसे भरना है, कितना भरना है, ये सारा काम आपका देखते ताकते हैं। तो इनके माध्यम से आप लेंगे तो सबसे बेटर होगा, आगे आपको फाइल रिटर्न करने में ईजी हो जाएगा। तो दोस्तों इनके माध्यम से आप जीएसटी नंबर ले सकते हैं। टाइम टाइम पे आप टैक्स भरिए, कितना खरीद हुआ, कितना आपने परचेज किया, सब मतलब एकदम एक्यूरेट करना चाहिए, कहीं से जिससे कानूनी दांव पेच में आप ना फंसे। बिजनेस एकदम हमेशा साफ सुथरा करना चाहिए। बिजनेस जब आप हमेशा साफ सुथरा करेंगे तो दोस्तों कोई टेंशन नहीं होगा। फिर प्रोडक्ट को बेचिए। अब दोस्तों आपने जीएसटी नंबर ले लिया और आप कुछ नहीं चाहिए, आपका ब्रांड नाम ट्रेडमार्क हो गया, जीएसटी नंबर हो गया। अब आप चले जाइए थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग के पास। अब उनके पास जाइए, आप कहिए भैया हमें एक पेन बनवाना है, तो जिस टाइप का आपको पेन बनवाना है उसी टाइप का मार्केट से 2-3 पेन खरीद लीजिए, या पेंसिल बनवाना है 2-3 पेंसिल खरीद लीजिए। अब आप चले जाइए या एक डिब्बा पेंसिल का ले लीजिए, भैया हमें इसी क्वालिटी की पेंसिल चाहिए, हमारे डिब्बे का कलर पैकेजिंग इससे बेस्ट होना चाहिए। तो आप जैसे डिब्बे की कलर पैकेजिंग या क्वालिटी बताएंगे उसी टाइप को बना देंगे, उसमें वो कोई वो नहीं करेंगे। दोस्तों इस तरह से आपका ये प्रोडक्ट बन जाएगा। बनने के बाद आप कितना बनवाना चाहते हैं, आपको क्वांटिटी बताना पड़ेगा, क्वालिटी कैसे रखना चाहते हैं, सब आपका एक एग्रीमेंट होगा। एग्रीमेंट में सिर्फ इतना ध्यान देना है कि हमारे जो प्रोडक्ट में रॉ मटेरियल जो कुछ भी यूज होगा बेस्ट क्वालिटी का होगा। अगर हमारे प्रोडक्ट में कोई क्लेम आता है, कोई कमी होती है, तो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होगी, क्योंकि इस प्रोडक्ट को आप बना रहे हैं। आप एग्रीमेंट के साथ उनके साथ एग्रीमेंट में करेंगे। बस प्रोडक्ट बन गया, प्रोडक्ट बन के आपके घर पे आ जाएगा। दोस्तों पहली बार प्रोडक्ट बनने में जब आपके उनके बीच की डील कंफर्म हो जाएगी तो 20 से 25 दिन लगता है। इसके बाद एक हफ्ते के अंदर आपका प्रोडक्ट बन बन के हमेशा आपके घर आ जाएगा। आपको बार बार जाने की ज़रूरत नहीं कंपनी में। लेकिन फर्स्ट बार आप कंपनी में विजिट करिए, जिससे आपको भी एक अलग अनुभव मिले। दोस्तों जब आप कंपनी में विजिट करते हैं तो आपके अंदर उत्साह आता है, उत्साह आता है कि मैं भी यार इतनी बड़ी कंपनी एक दिन लगाऊंगा। और जब आपको एक्सपीरियंस हो जाए प्रोडक्ट बेचने का, प्रोडक्ट कैसे मार्केट में लॉन्च किया जाता, तो आगे चल के दोस्तों आप अपना खुद का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डाल सकते हैं। तब आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि आपको पता चल गया मार्केट में प्रोडक्ट कैसे लॉन्च किया जाता है, कैसे बेचा जाता है, मार्केट में सेल्फ टीम कैसे तैयार की जाती है, तब आपके पैसे डूबने के चांसेस नहीं रहते। अब दोस्तों प्रोडक्ट बन के आ गया तो आप इसे बेच सकते हैं, ऑफलाइन भी बेच सकते हैं और ऑनलाइन भी बेच सकते हैं, क्योंकि आपके पास जीएसटी नंबर है। तो ऑनलाइन बेचने के लिए बहुत सारे ई कॉमर्स कंपनी हैं, उनके माध्यम से आप बेच सकते हैं।
और दोस्तों ऑफलाइन तो आप सेल्फ टीम तैयार करके बेच सकते हैं। अब बात करते हैं प्रॉफिट की। दोस्तों हम प्रॉफिट की अगर बात करें तो जितने में आपका प्रोडक्ट बना है, क्योंकि हम यहाँ पे रेट डिसाइड नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो आपके पास 1 महीने बाद पहुँच रही, 2 साल बाद पहुँच रही, उस समय क्या रॉ मटेरियल का रेट है उस पर डिपेंड करता है। बस सिर्फ फार्मूला समझ लीजिए। फार्मूला ये होता है प्रॉफिट का, जितना आपकी लागत लगी है, जितना सारे खर्चे लागत लगी है, लागत काटने के बाद 2 गुना आपका प्रॉफिट होगा। बस इतना जान लीजिए, इसमें कभी नुकसान नहीं होता है और ये दोस्तों पक्का बिजनेस है। अगर आप इस सारे बिजनेस को करने में इंटरेस्टेड हैं, हमने जो भी जानकारी आपसे शेयर किया है, इसके बाद भी आपको कुछ ना समझ में आए हो, कुछ और एक्स्ट्रा जानना आप चाहते हैं तो दोस्तों कमेंट सेक्शन के माध्यम से आप पूछ सकते हैं। फिर अलग से मैं उस पर एक और डिटेल में वीडियो बना के लिंक आपको दे दूंगा या मैं बता दूंगा। लेकिन इसके लिए 6-7 लोग होने चाहिए। जब 6-7 लोगों का कमेंट आएगा कि दोस्तों इसी पे बनाइए या पेंसिल पे स्पेशली बना दीजिए या पेन पे स्पेशली अलग से बना दीजिए, पूरा डिटेल में आप हमें दे दीजिए, इसके लिए 6 से 7 कमेंट आने चाहिए, तो दोस्तों उस पर हम अलग से वीडियो बना के अपलोड कर देंगे और सारी जानकारी आपके साथ शेयर कर देंगे। फिर आप कभी फेल नहीं होंगे। अगर आप हमारी जानकारी से संतुष्ट हैं और आपको लगता है कि ये जानकारी दूसरे को भी हेल्पफुल हो सकती है उन्हें बिजनेस खड़ा करने में, तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए। भविष्य में कभी भी आप अपना खुद का बिजनेस करना चाहते हैं तो हमसे जुड़ने के लिए दोस्तों, हमारे अनुभव लेने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन का बटन ऑन कर दीजिए, जिससे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में मित्रों।